अपने अपने आकाओं से बात कर लो, कोई बचाने वाला नरवीर सिंह धरती पे नहीं मिलेगा तुम्हें। मैं कह रहा हूं ये, या तो नरवीर मंत्री रहेगा या आप लोग रहोगे, नहीं आप नहीं रहोगे।
प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं mahesh kumar vaid और आप देख रहे हैं NJP haryana। दोस्तों, आज बात करते हैं कैबिनेट मिनिस्टर राव नरबीर सिंह की। राव नरबीर सिंह मंत्री पद की शपथ लेने के बाद आज 19 अक्टूबर को गुरुग्राम पहुंचे थे। उन्होंने लोगों का धन्यवाद किया, उनके स्वागत के लिए काफ़ी भीड़ उमड़ी, उनके समर्थक भी पहुंचे, आसपास के जिलों से भी लोग पहुंचे, रेवाड़ी से भी लोग उनके अभिनंदन के लिए पहुंचे। लेकिन सबसे खास बात जो आज चर्चा हम करने जा रहे हैं वह है अधिकारियों की बैठक। इस बैठक में राव नरबीर सिंह ने जो कुछ कहा वह अधिकारियों के लिए एक बड़ी चेतावनी है। अधिकारियों को लताड़ते हुए, एक तरह से डांट फटकार लगाते हुए नरबीर सिंह ने स्पष्ट कह दिया है कि झोली झंडा बांध लीजिए, अगर गुरुग्राम में रहना है तो यहाँ पर ईमानदारी से काम करना होगा और पैसे का सिस्टम बंद करना होगा। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि राव नरबीर सिंह ने यह भी कह दिया है कि भाई मेरी मंत्री की कुर्सी रहेगी जब तक तो ये चलेगा नहीं, और भाई मेरी मंत्री की कुर्सी चली जाए तो तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मैं मंत्री रहूंगा तो गुरुग्राम में एक अधिकारियों को भ्रष्टाचार नहीं करने दूंगा। बहुत बड़ी बात है। इसके परिणाम क्या रहेंगे ये आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन राव नरबीर सिंह ने चुनाव से पूर्व जिस तरह टिकट को लेकर के भारतीय जनता पार्टी को ललकारा था, इसके बाद ठोक कर, छाती ठोक कर दावा किया था कि वह चुनाव जीतेंगे, मंत्री बनेंगे, सीधे राजभवन जाकर के शपथ लेंगे। वो सारी बातें उनके पास से सीधे पढ़ते आ रहे हैं। वो चुनाव भी जीते, मंत्री भी बने, शपथ भी ली और अब गुरुग्राम पहुंचे। तो अधिकारियों को जो कुछ उन्होंने कहा, एक बार वह वीडियो हम आपको सुनवा देते हैं। हमने पहले NJP haryana पर एक छोटा वीडियो उनका डाला था जिसमें उनका वो आपको बातें सुनवाई थी। इसमें हम आपको दोबारा उनकी वो बातें सुनवाते हैं जो उन्होंने अधिकारियों को कहा।
कहां तक रहूं आप लोगों को? अब्दाली बन के आते हो, लूट के गुड़गांव चल जाते हो, बिल्कुल नहीं चलेगा एक दिन भी। मैं अभी कहता हूं अपने घर के ऊपर मीटिंग में, कोई अधिकारी पैसे लेगा मेरे से लेकर दिया उसको अंदर करवाऊंगा, पैसे वसूल करूंगा। आज के बाद किसी आदमी की शिकायत आ गई कि पैसे खाए तो मेरे से बुरा मत मान लियो। दिवाली तक का टाइम है, अपने अपने आकाओं से बात कर लो, कोई बचाने वाला नरवीर सिंह धरती पे नहीं मिलेगा तुम्हें। मैं कह रहा हूं ये, या तो नरवीर मंत्री रहेगा या आप लोग रहोगे, नहीं आप नहीं रहोगे। पैसा बर्दाश्त नहीं करूंगा। गुड़गांव से चलो, सब लोग गुड़गांव लूटने के लिए आ रहे हो।
कोई काम नहीं तुम्हारा, बुरा हाल कर दिया आप लोगों ने इस गुड़गांव का।
इस वीडियो को सुनने के बाद आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि राव नरबीर सिंह किस तरह के तेवर लेकर के चल रहे हैं, किस तरह उनको गुरुग्राम की चिंता है और वह क्या करना चाह रहे हैं। उनका रोड मैप स्पष्ट है कि गुरुग्राम बदहाल है। ये सच है कि 10 साल तक भारतीय जनता पार्टी का ही शासन था, लेकिन गुरुग्राम बदहाल है यह भी किसी से छुपा नहीं है। वहाँ समस्याओं का अंबार लगा हुआ है। इन समस्याओं का समाधान करना राव नरबीर सिंह के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि उन्होंने जो सपने मतदाताओं को दिखाए हैं उनसे मतदाताओं की अपेक्षाएं बहुत ज़्यादा हो गई है, उनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें की जा रही है और कई बार जब ये उम्मीदें पूरी नहीं होती तो लोगों को झटका लगता है। हम उम्मीद कर रहे हैं कि राव नरबीर सिंह मतदाताओं की उम्मीदों पर खरा उतरेंगे और जो वादे उन्होंने मतदाताओं से किए हैं उनको ज़रूर पूरा करेंगे। आज के उनके तेवर उन्हें नायक बना रहे हैं, उन्हें लोगों के बीच हीरो बना रहे हैं। यह हीरो की छवि कब तक, कितने समय तक बरकरार रहेगी, यह समय बताएगा। अगर यही छवि बरकरार रही, अधिकारियों पर राव नरबीर सिंह का शिकंजा चला, तो निश्चित रूप से गुरुग्राम का कायाकल्प होगा, गुरुग्राम की बदहाली दूर होगी। नमस्कार।